So hello everyone, welcome back to another new video. आज के इस वीडियो पे आप लोग पाई कॉइन से पेमेंट करने का प्रोसेस जानने वाले हो। इस वीडियो पे मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि क्यूआर कोड स्कैन करके या फिर मैनुअली एड्रेस ऐड करके आप किस तरीके से पाई कॉइन से पेमेंट कर सकते हो। अगर ये प्रोसेस आप लोग सीख जाते हो तो आप जो है पाई कॉइन सेंड करने का या रिसीव करने का प्रोसेस सीख जाओगे। साथ ही साथ ओपन मेननेट लॉन्च होने के बाद पाई कॉइन का विड्रॉ किस तरीके से किया जाएगा ये प्रोसेस भी आप जान जाओगे। तो ओवरऑल बहुत ज्यादा वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप करें अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट, तो गाइस पाई कॉइन सेंड करने के लिए या फिर रिसीव करने के लिए दो प्रोसेस है जो आपको मैंडेटरी करना पड़ेगा। सबसे पहला है केवाईसी, दूसरा है मेननेट चेकलिस्ट। अगर केवाईसी और मेननेट चेकलिस्ट का सभी स्टेप्स आपका कंप्लीट हो जाता है, then आपका पाई आपके वॉलेट पे क्रेडिट हो जाता है, तभी आप जाकर के पाई कॉइन सेंड या रिसीव कर सकते हो। I hope आप में से सभी का ऑलमोस्ट केवाईसी और मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट हो चुका है। अगर अभी तक नहीं हुआ तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको वीडियो मिल जाएगा, वो वीडियो देख करके केवाईसी और मेननेट चेकलिस्ट आप कंप्लीट कर सकते हो। जैसे आपका केवाईसी मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट हो जाता है उसके बाद सिंपली आपको अपने पाई ब्राउजर ओपन करके अपने वॉलेट को लॉगिन करना पड़ेगा। मैं आप लोग को दिखा भी देता हूँ। उसके लिए सिंपली पाई ब्राउजर ओपन करते हैं हम पहले। आप लोग देख सकते हो हमने इस फोन पे जो है पाई ब्राउजर ओपन कर लिया है। उसके बाद सिंपली वॉलेट डॉट पाई पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप पासफ्रेज या फिर फिंगरप्रिंट से अपने वॉलेट को अनलॉक कर सकते हो। तो मैं फिंगरप्रिंट से अनलॉक कर लेता हूँ। ओके, तो आप लोग देख सकते हो हमने इस फोन पे जो है वॉलेट ओपन कर लिया है। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि ये फोन हमने यहाँ पे क्यों रखा है, तो मैं जो है आप लोगों को प्रैक्टिकली पाई कॉइन ट्रांसफर करके दिखाऊंगा इस एड्रेस से इस एड्रेस में, ठीक है, ताकि आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाओ। तो हमने बेसिकली इस फोन पे जो है पाई वॉलेट ओपन कर लिया है। सेम तरीके से इसमें भी हम पाई वॉलेट ओपन कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हो दोनों फोन में जो है हमने पाई वॉलेट ओपन कर लिया है। और एक चीज आप ध्यान रखना, केवाईसी और मेननेट चेकलिस्ट कंप्लीट होने के बाद आप पाई कॉइन रिसीव कर सकते हो, लेकिन अगर आपको पाई कॉइन सेंड करना है तो उसके लिए जो है आपको अपने बैलेंस को अवेलेबल बैलेंस पर ट्रांसफर करना पड़ेगा, ठीक है। ये कैसे करते हैं, सिंपली इसके लिए आप माइग्रेशन पे आओगे तो यहाँ पे आपको अपने लॉक पाई और अनलॉक पाई दोनों दिख जाएंगे। जो लॉक पाई था उसको हमने मूव कर लिया अवेलेबल बैलेंस पे, ठीक है। तो आपका भी जब पाई कॉइन ट्रांसफर होकर के वॉलेट पे आ जाता है उसके चौदह दिन बाद आप जो है माइग्रेशन के ऑप्शन पे आओगे और यहाँ पे मूव का बटन आपको मिल जाएगा। जैसे मूव पे क्लिक करोगे तो आपका बैलेंस जो है अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो टेन परसेंट जो है अनलॉक पाई था वो हमने अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर लिया है, बाकी के नाइन्टी परसेंट यहाँ पे लॉक है, ठीक है। और जो लॉक पाई आपके यहाँ पे माइग्रेशन के ऑप्शन पे दिखेंगे, इस पे आप क्लिक करोगे, नीचे तरफ जाओगे तो आपको डेट भी दिख जाएगा कि किस डेट पे जो है आपका ये पाई अनलॉक होने वाला है। जो डेट यहाँ पे दिखेगा ये डेट के बाद ही आप इस पाई को जो है मूव कर सकते हो अवेलेबल बैलेंस पे। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दो हज़ार छब्बीस तक जो है ये पाई लॉक है, तो इसको हम दो हज़ार छब्बीस से पहले यूज भी नहीं कर पाएंगे। और जो अनलॉक पाई था उसको हमने ऑलरेडी अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर कर लिया है। किस तरीके से अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर करना है इसके बारे में भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक भी आपको मिल जाएगा। प्रोसेस बहुत ही ईजी है, माइग्रेशन पे ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे जो आपका अनलॉक पाई रहेगा उसके सामने मूव का बटन दिख जाएगा, मूव पे क्लिक करोगे अवेलेबल बैलेंस पे वो बैलेंस ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है।
इस अकाउंट पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे जो बैलेंस है हमारा, ये बैलेंस हमारा यहाँ पे भी दिख रहा है, यानी कि जो लॉक पाई और जो अनलॉक पाई है दोनों पाई हमने जो है ट्रांसफर कर लिया है अवेलेबल बैलेंस पे, इसलिए यहाँ पे जो है नथिंग टू शो दिख रहा है हमारा माइग्रेशन के ऑप्शन पे, राइट। उम्मीद कर दो यहाँ तक समझ गए होंगे। एक बार शॉर्ट पे बता देता हूँ, पाई कॉइन रिसीव करने के लिए केवाईसी और मेननेट चेकलिस्ट आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, लेकिन पाई कॉइन सेंड करने के लिए जो बैलेंस आपको एड्रेस पे दिखेगा वो बैलेंस को आपको अवेलेबल बैलेंस पे ट्रांसफर करना है। अभी जैसे देखो यहाँ पे दो सौ उनसाठ पाई है, लेकिन अवेलेबल बैलेंस पे सिर्फ और सिर्फ छब्बीस पाई है, राइट। तो ये छब्बीस पाई ही हम सेंड कर सकते हैं, बाकी के जो पाई यहाँ पे बचते हैं वो हमारा लॉक किया हुआ है जिसको अभी हम यूज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए दिखाते हैं आप लोगों को कि किस तरीके से जो है सेंड और रिसीव किया जाता है। तो मैं बेसिकली इस एड्रेस से इस एड्रेस पे आपको पाई कॉइन ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ। उसके लिए सिंपली आपको देखिए पे एंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखोगे तो दो ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, एक स्कैन और शो क्यूआर कोड और एक मैनुअली ऐड वॉलेट एड्रेस, ठीक है। तो अगर आपको स्कैन करके पेमेंट करना है तो सिंपली आपको स्कैन और शो क्यूआर कोड पे क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो स्कैन का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे देखो माई कोड पे आप आओगे तो आपका कोड आपको दिखेगा और ऐड कॉन्टैक्ट में जाके आप जो है कॉन्टैक्ट ऐड करके रख सकते हो। जैसे बेनिफिशियली ऐड करता है वैसे ही आप जो यहाँ पे कॉन्टैक्ट ऐड करके रख सकते हो, ठीक है। तो स्कैन पे हम आ चुके हैं और बेसिकली इस एड्रेस पे हम ट्रांसफर करेंगे, इसलिए पे एंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर भी हम स्कैन और क्यूआर कोड पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको माई कोड पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही हम माई कोड पे क्लिक किए हैं इसका जो है क्यूआर कोड हमें देखने को मिल रहा है। अभी बेसिकली इसको हमको स्कैन करना है। तो आप लोग देख सकते हो स्कैन करते ही वॉलेट एड्रेस जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ चुका है, विद इन सेकेंड यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद आपको मेमो में कुछ अगर आप लिखना चाहते हो कि किस लिए आप ये पेमेंट कर रहे हो तो आप यहाँ पे मेमो में लिख सकते हो। तो मैं बेसिकली यहाँ पे टेस्ट लिख देता हूँ। अगर आप कुछ नहीं लिखना चाहते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये ऑप्शनल है, राइट। इस पेज में देखोगे तो सबसे ऊपर अमाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको अमाउंट सेलेक्ट करना है। मैं बेसिकली यहाँ पे टेन पाई आप लोगों को जो है ट्रांसफर करके दिखाता हूँ। टेन पाई डालने के बाद उसके बाद आपको सिंपली सेंड पे क्लिक करना है। एक कंफर्मेशन मैसेज आता है, यहाँ पे आपको एड्रेस वगैरह दिखता है, एड्रेस वगैरह आपको एक बार वेरीफाई कर लेना है, then आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करोगे आप लोग देख सकते हो तुरंत विद इन सेकेंड ये जो है ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हो ट्रांसफर सक्सीड का मैसेज आ चुका है। यहाँ पे क्लोज करते हैं और इसको सिंपली हम बैक करते हैं। बैक करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो तुरंत ये अमाउंट जो है क्रेडिट हो चुका है और यहाँ पे अवेलेबल बैलेंस पे भी हमें शो हो रहा है, ठीक है। इससे पहले भी हमने एक ट्रांजैक्शन किया था लेकिन वो वीडियो कट होने की वजह से दिखा नहीं पाया, इसलिए मैं आप लोगों को फिर से जो है टेन पाई ट्रांसफर करके दिखाया हूँ, राइट। अभी बेसिकली बैक कर लेते हैं हम। तो उम्मीद करता हूँ कि क्यूआर कोड स्कैन करके किस तरीके से पेमेंट करते हैं ये आपको समझ आ चुका है। अभी बात करते हैं अगर मैनुअली आपको वॉलेट एड्रेस ऐड करके पेमेंट करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। उसके लिए भी सिंपली आपको पे एंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है, then यहाँ पे मैनुअली ऐड वॉलेट एड्रेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपको वॉलेट एड्रेस को टाइप कर देना है, ठीक है।
वॉलेट एड्रेस कौन सा होता है आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे सबसे ऊपर आपको एक एड्रेस दिखता है। इसको जैसे आप इस ये बटन पे क्लिक करोगे तो आपका ये एड्रेस कॉपी हो जाएगा। यही जो है वॉलेट एड्रेस होता है। तो यहाँ पे वॉलेट एड्रेस को आपको कॉपी करके मेमो में कुछ लिख सकते हो, अमाउंट सेलेक्ट करके आपको सेंड पे क्लिक कर देना है, तो तुरंत आपका बैलेंस जो है ये पर्टिकुलर एड्रेस पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये दोनों प्रोसेस समझ गए होंगे कि किस तरीके से क्यूआर कोड या फिर किस तरीके से जो है वॉलेट एड्रेस ऐड करके पेमेंट किया जाता है। अभी बात करते हैं किस तरीके से रिसीव करना है, तो उसके लिए भी आपको पे एंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको स्कैन और क्यूआर कोड पे क्लिक करना है, देन यहाँ पे आपको माई कोड पे क्लिक करना है। अभी जिस भी एड्रेस से आपको लेना है तो वो एड्रेस पे सिंपली आपको ये कोड स्कैन करना पड़ेगा। स्कैन करते एड्रेस आ जाएगा, देन यहाँ पे अमाउंट वगैरह सेलेक्ट करके सेंड कर देना है, तो आपका एड्रेस पे आपको पाई रिसीव हो जाएगा। ऑल्सो यहाँ पे आप शेयर वॉलेट एड्रेस पे क्लिक करके अपना वॉलेट एड्रेस को शेयर भी कर सकते हो। जैसे इस पे क्लिक करोगे सभी अकाउंट आपका आ जाएगा व्हाट्सएप वगैरह, तो यहाँ से आप डायरेक्टली अपना एड्रेस को भी सेंड कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे देखोगे तो ऐड कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको क्यूआर कोड मिल जाता है। ये क्यूआर कोड को आप स्कैन करके जो है अपने ऐड करके रख सकते हो। जैसे फोन पे, गूगल पे आप में आप लोगों ने देखा होगा कि बेनिफिशियरी ऐड करके रख सकते हैं हम लोग, और जब हमें पेमेंट करना होता है तो इंस्टेंटली हम कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आप जो है ऐड कॉन्टैक्ट करके भी रख सकते हो। ऑलराइट, तो ये था प्रोसेस पाई कॉइन सेंड करने के लिए या फिर रिसीव करने का। और नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिलता है। कोई भी वॉलेट रिगार्डिंग नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और कुछ भी पेमेंट वगैरह अगर आप रिसीव करते हो तो आपका यहाँ पे जो नोटिफिकेशन बार में भी आ जाता है। मैं आप लोगों को दिखाया तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दो पेमेंट रिसीव हुआ तो दोनों यहाँ पे आ चुका है, राइट। इस तरीके से जो है ये प्रोसेस वर्क करता है। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे कि एक वॉलेट एड्रेस से दूसरे वॉलेट एड्रेस पे किस तरीके से पाई कॉइन सेंड या फिर रिसीव किया जाता है। अभी बात करते हैं विड्रॉ के बारे में। जैसे कि आप लोगों को पता है अभी भी ओपन मेननेट लॉन्च नहीं हुआ। ओपन मेननेट लॉन्च होने के बाद बिल्कुल सेम तरीके से जो है आपको यहाँ पे विड्रॉ करना होगा। मैं आप लोगों को प्रोसेस बिल्कुल शॉर्ट में समझा देता हूँ ताकि आप लोग ये सारी चीजें जो है जान पाओ। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा है इस एड्रेस से हम लोगों ने इस एड्रेस पे जो है पाई कॉइन ट्रांसफर किया है, ठीक है। ओपन मेननेट लॉन्च हो जाएगा या फिर पाई कॉइन किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाएगा तो वो पर्टिकुलर एक्सचेंज पे जो आपको बिल्कुल सेम तरीके से अपने पाई कॉइन को ट्रांसफर करना है। थोड़ा सा एग्जाम्पल लेके मैं आप लोगों को समझा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो वजीरेक्स एक्सचेंज हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। जैसे ही हम फंड के ऑप्शन पे आते हैं यहाँ पे देख सकते हो काफी सारे वॉलेट हमें देखने को मिल रहा है। तो सेम तरीके से पाई का भी आपको वॉलेट देखने को मिलेगा वो पर्टिकुलर एक्सचेंज पे, जिस भी एक्सचेंज पे पाई कॉइन लिस्ट होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सा प्रोसेस है। सपोज करो ये पाई का वॉलेट है, इस पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिपॉजिट और विड्रॉ दो ऑप्शन मिलते हैं। जैसे आप डिपॉजिट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको जो है सेम तरीके से क्यूआर कोड भी मिल जाता है, ऑल्सो यहाँ पे आपको एड्रेस भी मिल जाएगा, राइट। तो सेम तरीके से आप जो है एड्रेस पे या फिर क्यूआर कोड पे अपना पेमेंट को कर सकते हो। पेमेंट ट्रांसफर करते ही इंस्टेंटली आपके वॉलेट से डिडक्ट होके उस पर्टिकुलर एक्सचेंज के पाई वॉलेट पे क्रेडिट हो जाएंगे। जैसे पाई वॉलेट पे आ जाएंगे सिंपली आपको बैक करके यहाँ पे जो है मार्केट के ऑप्शन पे आना है।
ठीक है, और यहाँ पे आपको I N R pair पे जो है वो पाई कॉइन को सिलेक्ट कर लेना है। सपोज करो ये पाई कॉइन है तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे सबसे ऊपर प्राइस आपको दिख जाएगा कि कितना प्राइस तब का टाइम पे है। उसके बाद सेल पे क्लिक करना है, अमाउंट वगैरह यहाँ पे सिलेक्ट करके कितना अमाउंट आपको सेल करना है, आपके पास कितना अमाउंट है वो सब कुछ यहाँ पे आ जाता है, राइट। उसके बाद सेल पे क्लिक करोगे तो तुरंत जो है आपका पाई कॉइन सेल हो जाएगा और I N R wallet पे वो अमाउंट आपका आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो ये तो एक डेमो अकाउंट है, ठीक है। I N R wallet पे यहाँ पे आपको शो होगा, सिंपली आप उस पर क्लिक करके आपको विड्रॉ पे क्लिक करके विड्रॉ कर लेना है। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, थोड़ा सा टाइम पेशेंस के साथ वेट करिए। जैसे ही ओपन मेननेट लॉन्च होने के बाद किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट होता है, मैं आप लोगों को लाइव जैसे मैंने इस वीडियो पे बताया वैसे मैं आप लोगों को विड्रॉ करने का प्रोसेस भी बता दूंगा। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। कुछ भी और जानकारी अगर आपको चाहिए तो कमेंट पे जरूर बताना। और पाई नेटवर्क के बारे में और जानकारी चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाकर के पाई नेटवर्क के प्लेलिस्ट आप लोग चेक कर सकते हो, वहाँ पे सभी टाइप के वीडियोस आप लोग को मिल जाएंगे। और सो पाई का प्लेलिस्ट आप लोग को स्क्रीन पे भी शो हो रहा है, वहां से भी जाकर के पाई नेटवर्क का वीडियोस आप लोग देख सकते हो। और जिस भी वीडियोस के बारे में मैंने इस वीडियो पे बात किया है वो सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।